Hello student, welcome to my YouTube channel excellent success group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 10 में चैप्टर 4 Quadratic Equation के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 54 में हमें दे रखा है, हमें यहाँ पे x की वैल्यू फाइंड करनी है जहाँ पर मेरा जो x है वो ना तो 0 के इक्वल होगा, ना 3/2 के इक्वल होगा, ना मेरा 2 के इक्वल होगा। तो इसको करने के लिए ये दो जो है ना दोनों टर्म दे रखी है, इन दोनों का लेंगे LCM। तो LCM लेने के बाद करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, 2x minus 3, 2 को x के साथ किया 2x, 1 upon में x minus 2, 2x 2x 4x minus 3, x को 2 के साथ मल्टीप्लाई किया 2x square, x को 3 के साथ किया माइनस का 3x, x minus में 2। अब करेंगे cross multiply, 4x minus 3, x minus 2, 2x square minus में 3x, 4x को x के साथ मल्टीप्लाई किया 4x square, 2 के साथ मल्टीप्लाई किया 4 2 ज़ा 8x, 3 को x के साथ मल्टीप्लाई किया minus 3x, minus 3 minus 2 minus 3 into minus 2 positive का 6, 2x square minus का 3x आ गया, 4x square 8 और 3 11x आया, पॉजिटिव का 6, इसको भी इधर ले आते हैं, नेगेटिव का हो जाएगा, नेगेटिव वाला इधर आके इसका हो गया पॉजिटिव का is equal to 0, 4 में से 2 गया 2x square, positive का 11x, sorry negative का 11x, positive का 3, 11 में से 3 गया, नेगेटिव का 8x, यहाँ पे पॉजिटिव का 6 is equal to 0। पूरी इक्वेशन में से 2 कॉमन आ रहा है, 2 1 ज़ा 2, 2 4 ज़ा 8, 2 3 ज़ा 6, 2 मल्टीप्लाई में है किसमें आ जाएगा डिवाइड में। इस इक्वेशन के करेंगे हम फैक्टर। फैक्टर करने का तरीका, फर्स्ट वाले को लास्ट वाले से करेंगे मल्टीप्लाई, कितना आया 3x square, दो नंबर चाहिए, मल्टीप्लाई करने पे 3 आ जाए, प्लस माइनस करने पे 4 आ जाए, तो एक ही कंडीशन बनती है, 3 1 ज़ा 3, मल्टीप्लाई किया 3 आया, प्लस किया तो माइनस का 4 आएगा, तो माइनस का 3x minus का 1x plus का 3, दोनों माइनस के ऐड हो गए कितना हो जाएगा माइनस का 4, इन दोनों के एक साथ, इन दोनों के एक साथ, कॉमनली x आया, यहाँ बचा x, x बाहर आ गया, बच गया 3। जब भी यहाँ माइनस दे रखा हो माइनस कॉमन लेंगे, अंदर वाला को साइन चेंज, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, दोनों में किसी का डिवाइड नहीं जा रहा, 1 ले लेंगे। ये दोनों टर्म हमेशा एक जैसी आएंगी, अगर एक जैसी नहीं आती तो समझ लेना क्वेश्चन में मिस्टेक है। इन दोनों में से एक टर्म लिख देना ही है और x minus 1 को एक साथ, x minus 3 is equal to 0, minus का 3 उधर जाए किसको आ जाएगा प्लस का, x minus 1 is equal to 0, माइनस का 1 उधर एक्स को आ जाएगा प्लस का। तो मेरी दो वैल्यू निकल के आ गई, एक तो 3 और दूसरी 1। और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर 54 यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 55। तो क्वेश्चन नंबर 55 मैंने यहाँ नोट कर लिया है। इस क्वेश्चन के अंदर भी हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू ही फाइंड करनी है। तो इसको करने के लिए भी हम क्या लेंगे, पहले LCM x minus b x minus a, इसके बाद कर देंगे cross multiply, a x minus a को ए के साथ, बी को मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स माइनस बी के साथ, is equal to 2। A को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया ए एक्स, ए को ए के साथ किया माइनस ए स्क्वायर, बी को एक्स के साथ किया बी एक्स, बी को माइनस बी के साथ किया माइनस का बी स्क्वायर। ये देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों नीचे हैं, इसके मल्टीप्लाई में आ जाएंगे x minus b x minus a। अब यहाँ पर कोई एक जैसी टर्म नहीं आ रही है, a x b x minus a square minus b square. 2 को ही रहने देते, पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। एक्स को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया एक्स स्क्वायर, एक्स को ए के साथ ए एक्स, फिर बी को एक्स के साथ माइनस का बी एक्स, माइनस बी को माइनस ए के साथ किया पॉजिटिव का a b, a x b x minus a square minus b square. 2 को इसके साथ मल्टीप्लाई किया 2x square, इसके साथ मल्टीप्लाई किया 2ax, फिर बी के साथ किया माइनस 2 को माइनस 2bx, 2 को इसके साथ मल्टीप्लाई किया 2ab। इन सभी टर्म को ट्रांसपोज करके दूसरी तरफ ले चलते हैं, तो ये तो मेरे एज it is रहेंगे, माइनस का 2ax 2bx 2ab, plus का था इधर आगे माइनस का, प्लस का था माइनस का हो गया, माइनस का था प्लस का हो गया, माइनस का था प्लस का हो गया, is equal to 0। 2x square minus का 2ax minus का 1ax, तो ये हो गया माइनस का 3ax, minus का 2bx minus का 1bx minus का 3bx, और यहाँ पर a square B square और पॉजिटिव का 2ab, ये आ गया 2x square. इनमें से देखो कॉमन जो नंबर आ रहा है उसे कॉमन निकाल लेंगे। इन दोनों में से मैं कॉमन निकाल लेता हूँ माइनस के एक्स को, तो माइनस के एक्स को कॉमन निकालूंगा, अंदर वाले साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस है तो प्लस 3a 3b, minus का था प्लस हो गया, माइनस का था प्लस हो गया, a square b square 2ab is equal to 0। ये बन गई मेरी एक Quadratic Equation. थोड़ा सा और सोल्व हो रहा है तो वो भी कर लेते हैं। 2x square, इनमें से 3 भी कॉमन आ रहा है तो 3 को भी कॉमन निकाल लेते हैं, 3x, तो यहाँ बच गया a plus B. इनका पूरा फॉर्मूला क्लोज हो रहा है a plus B में, तो इनका फॉर्मूला क्लोज करते हैं a plus B का होल स्क्वायर। अब ये देखो इसमें ए बी तो ऑलरेडी आ ही रहे हैं, तो मैं इसको Quadratic Equation में इस तरीके से लिख देता हूँ कैपिटल में a x square b x plus c is equal to 0। तो मेरा जो ए होगा वो कितना होगा 2, b की वैल्यू होगी माइनस का 3 a plus b, c की वैल्यू हो जाएगी a plus B का होल स्क्वायर। इतना करने के बाद अब मैं यूज़ करूँगा क्वाड्रेटिक फार्मूला, जिसके अकॉर्डिंगली हमें d निकालना होता है। d हमारा होता है b square minus का 4ac। यहाँ पे कैपिटल यूज़ करेंगे a और c, क्योंकि स्मॉल a already use हो चुके हैं। b की जगह रखा मैंने माइनस का 3 a plus B पूरे का होल स्क्वायर, a की वैल्यू 2, c की वैल्यू a plus B का होल स्क्वायर, स्क्वायर लगा, इसका मतलब -3 को -3 से मल्टीप्लाई करेंगे 9, a plus B का होल स्क्वायर, 4 2 ज़ा 8, a plus B का होल स्क्वायर। दोनों में a plus b whole square common आ रहा है, कॉमन ले लेते हैं। कितना बच गया 9, 9 माइनस 8 कितना आएगा 1 is equal to d। ये मेरी आगे d की वैल्यू। अब लगाएंगे formula, x is equal to minus का b plus minus under root d upon 2a minus b, b कितना दे रखा मुझे माइनस का 3ab plus minus under root d, d की वैल्यू a plus B का whole square upon 2a, a की value 2 minus into minus plus, plus minus square से अंडर रूट कैंसिल हो गया, कितना आया a plus B 2 2 ज़ा 4। अब इसे एक बार हमें पॉजिटिव में ओपन करना है और एक बार हमें इसे नेगेटिव में ओपन करना है। तो 3 a plus B एक बार मैंने ले लिया इसे पॉजिटिव में और एक बार ले लेता हूँ नेगेटिव में। तो पॉजिटिव में ओपन करते हैं, 3 को ए से मल्टीप्लाई किया 3a, 3 को बी से किया 3b, a and b, 3a और 1a 4a, 3b और 1b 4b, दोनों में से 4 कॉमन आ रहा है, कॉमन निकाला है कैंसिल हो गया। तो x की जो वैल्यू निकल गई मेरी कितनी निकल के आई a plus B, एक तो ये वैल्यू निकल के आ गई x की। दूसरी वैल्यू इसे सॉल्व करते हैं, 3 को ए से किया 3a, 3 को बी से किया 3b, bracket open होगा तो अंदर वालों का साइन चेंज, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, 3 में से 1a गया 2a, 3b में से 1b गया पॉजिटिव का 2b, दोनों में से 2 कॉमन आ रहा है तो यहाँ बचा a plus B नीचे 4, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, तो यहाँ वैल्यू आ गई a plus B upon में 2। दूसरी वैल्यू मेरी ये निकल के आ गई। और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर 55 यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.